हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? भाई अखबार पढ़ रहा था अभी अभी और अखबार पढ़ते पढ़ते एक वीडियो बनाने का मन किया क्योंकि अखबार पढ़ के बहुत दुख हुआ। हालांकि मैं जिम जाने की कोशिश कर रहा था, बट उस खबर को पढ़कर मुझे लगा पहले तो वीडियो बना दूं और आपसे पूछ लूं मामला क्या चल रहा है। आजकल ऐसी खबरें आ रही हैं। पहले आज की खबर बताता हूँ। सहारनपुर के देवबंद के पास एक गांव में एक स्कूल है यूपी बोर्ड का। वहाँ पर एक टीचर ने एक बच्ची को इसलिए पीट दिया बहुत ज़्यादा कि वो स्कूल यूनिफॉर्म की जुराब पहन के नहीं आई थी। सॉक्स जो थी वो अलग कलर की थी, जो यूनिफॉर्म होती है वो नहीं थी। हद हो गई भाई। हमारे टाइम पे ऐसा होता था, बट मारते वारते नहीं थे। थोड़ी देर लाइन से बाहर खड़ा कर दिया, थोड़ी देर क्लास के बाहर खड़ा कर दिया, चलो भाई कल पहन के आना, क्योंकि यूनिफॉर्म भी ज़रूरी है, मानता हूँ। लेकिन आज के ज़माने में जब स्कूल डिजिटल हो रहे हैं, कैंपस डिजिटल हो रहे हैं, विदेशी यूनिवर्सिटी यहाँ आ रही है हमारे देश में, आज भी टीचर पुराने माइंडसेट पर काम कर रहे हैं। बच्चों को इतना पीट देते हैं कि बच्चा बेहोश हो गया हो। Not only this खबर, दिल्ली के एक स्कूल में कुछ दिन पहले एक टीचर ने एक बच्चे को इतना मारा आठवीं क्लास के कि वो बच्चा बेहोश हो गया। बाद में ट्रीटमेंट के दौरान उसकी डेथ हो गई। ऐसी ही बहुत सारी खबरें टीचरों के अत्याचार की बच्चों के ऊपर आती रहती है। मैं ये नहीं कहता कि टीचर को अधिकार नहीं है, पर सीबीएसई के रूल के हिसाब से तो मार पिटाई बंद हो गई है। हम बहुत पीटते थे हमारे टाइम पर। टीचर उंगलियों के बीच में पेंसिल घुसा के मारते थे, मेज पे रख के, स्केल से मारते थे, डंडे से मारते थे, लेकिन उनके मारने में एक प्यार होता था, एक प्रेम होता था। आज भी गुरुजी हमारे मिल जाएं तो हम पैरों में गिर जाते हैं उनके, इतना पीटने के बाद भी। और मैं आपको एक बात बताऊं अपनी लाइफ की, जब मैं एट्थ क्लास में था तो एक दिन मैंने क्लास बंक कर दी और मैं लैब में चला गया। सोचो बंक करके भी कहाँ गया, लैब में। समझ रहे हो बात को? तुम लोग कहाँ जाओगे और मैं कहाँ गया, लैब में, बायोलॉजी की। वहाँ मेंढक को काट रहे थे। मुझे बड़ा एक वो हुआ, यार मेंढक को काट रहे हैं भाई, है ना, बीइंग ए वेजिटेरियन फैमिली, तो आश्चर्य था मेरे लिए। तो भाई उसकी सज़ा मिली मुझे। हमारे क्लास टीचर आदरणीय राजेंद्र शर्मा सर, उन्होंने मुझे पेला पकड़ के डंडे से कि क्लास छोड़ के क्यों गया। और बाद में आप क्या करते हैं, अगर आपको पेल दिया अपने घर बताओगे, घर वाले पुलिस में जाएंगे। आजकल तो पेरेंट्स एकदम पुलिस में चले जाते हैं। हमारे घर वालों ने, वो हमारे टीचर अगले दिन हमारे घर पहुंच गए तीन चार मिलके। भाई घर में दाल चावल, कढ़ी चावल, राजमा चावल, मतलब काफ़ी लड्डू वड्डू रसगुल्ले वसगुल्ले लाए गए। सर की बहुत खातिरदारी, हमें डर भी लग रहा है, अच्छा भी लग रहा है, टीचर हमारे घर पे आए। और फिर खाना वाना खाने के बाद टीचर ने बताया कि जी कल ये क्लास से इस तरह इस तरह गायब था। फिर हमारे पिताजी ने पेल दिया, हमें चाचा जी ने पेल दिया। अगले दिन हमारा दिमाग ठिकाने आ गया कि भैया टीचर से बच के रहना, घर वालों से सपोर्ट नहीं मिलेगा। उस टाइम का मामला अलग था, ये बात है दस पंद्रह साल पहले की, जब टीचर भगवान के रूप में ही माने जाते थे। आजकल टीचर बदले की भावना से ही बच्चों को मार रहे हैं। ऐसे कई केस में सुन चुका हूँ, बच्चों की डेथ तक हो चुकी है, बच्चे बहरे हो चुके हैं, किसी की आंख फूट गई, कोई काना हो गया, कोई कुछ प्रॉब्लम हो गई, किसी का ट्रीटमेंट चल रहा है। गुड़गांव के एक बड़े स्कूल में एक बच्चे की डेथ हो गई थी बाथरूम में ही, मैं नाम नहीं बताना चाहता स्कूल की, उस स्कूल में मैं भी पढ़ा चुका हूँ, उसी स्कूल की एक ब्रांच में गाजियाबाद की। तो क्या आपके साथ भी ऐसा हो रहा है? अगर हो रहा है तो कमेंट करिए। और क्या अगर आपके साथ ऐसा हुआ है और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो हम आपके साथ लाइव जाएंगे जूम पर, उसको अपने चैनल पर डालेंगे। आप चाहें तो अपना फेस छिपा सकते हो।
बच्चों के खिलाफ अत्याचार को रोका जाएगा Exam Jankari की हेल्प से। ये चैनल इसलिए बनाया गया था बच्चों की हेल्प के लिए। तो मैं सभी टीचर्स से, रेस्पेक्टिव टीचर्स से रिक्वेस्ट करता हूँ कि सर अब पीटना मारना बंद करिए, चाहे बच्चा यूनिफॉर्म में नहीं आ रहा है, उसके बाल बड़े हैं या वो बंक कर रहा है, कुछ भी बात है, उसका होमवर्क पूरा नहीं है, उसको प्यार समझाइए, क्योंकि वो जमाना अब चला गया। ये बच्चे वो नहीं है जो आप सोच रहे हो। ये बच्चे फिर कल चलकर आपके प्रति नफरत से भी भर सकते हैं। ऐसे भी केस हुए हैं। उल्टा ही बताता हूँ कि बच्चों ने टीचर को मारा। अभी यूपी के एक जगह पर बच्चों ने, जो कि बच्चे फेल हो गए थे, तो उन बच्चों ने पकड़कर टीचर को पेड़ से बांधकर दो टीचरों को बहुत बुरी तरह मारा। पुलिस ने छुड़ाया उनको, इतनी बुरी हाल कर दी उनकी। नाइन्थ के बच्चे थे वो। तो ये सारी चीज़ें अच्छी नहीं है, कोई ये मस्ती करने वाली बातें नहीं, दोनों ही तरफ से गड़बड़ है, तो इसको सुधारिए। टीचर से रिक्वेस्ट है बच्चों को मारे नहीं, प्यार समझाएं, साइकोलॉजिकल टेक्निक होती है, उनको बताएं क्यों आप उनको डांट रहे हो, क्यों इस यूनिफॉर्म में आना जरूरी है, क्यों बंक करना बुरा है। और बच्चों को बात समझनी चाहिए कि टीचर भगवान के रूप हैं। गुरु गोविंद दो खड़े काकू लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, अपने टीचर की रेस्पेक्ट भी करो और पढ़ाने वालों, इन बच्चों को अपना बच्चा मानकर ट्रीट करिए। जब आप बच्चे को मारें या उसके खिलाफ कोई एक्शन लें तो अपने बेटे को या बेटी को वहां पर रखकर देखें कि अगर आपका बेटा या बेटी होता तो उसके साथ आप क्या करते, या अगर आपके बेटे बेटी जिस स्कूल में पढ़ रहा है वहां पर उसके साथ क्या होना चाहिए था। इस गलती पर वही सजा उसको दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपके क्या विचार हैं पेरेंट्स के, बच्चों के, टीचर्स के, इस वीडियो पर जरूर कमेंट करिएगा। Thank you very much.